दोस्तों मैं आज लेकर आया हूँ आपके लिए घड़ी और ये घड़ी है बहुत बड़ी तो इसकी हेल्फ से मैं आज आपको सिखाऊंगा घड़ी का पूरा कॉंसेट बहुत ही मज़दार तरीके से तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल डियर सर में तो आईए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कॉंसेट से बिकोज आप भी जानते हैं कि कॉंसेट इस पावर हम बात करेंगे घड़ी की तो मैंने आपके लिए किराये पर एक घड़ी मंगा ली है बहुत बड़ी दिन दहाड़े आपके आपकों के सामने कॉंसेट सिखाऊंगा hands आते हैं, Cloak Face क्या होता है, Cloak Face यह होता है जो आपको ये goal, इसका wheel नजर आ रहा है, इसको Cloak Face बोलते हैं, और ये जो hand होते हैं, गड़ी के हाथ, ठीक है, अब गड़ी time किसे बताती है, अपने हाथों से बताती है, मतलब अपनी सूईयों को ही घड़ी के clock hands कहा जाता है तीन होती है आपको पता है यह आपकी minute की सूई हो गई यह आपकी घंटे की सूई हो गई और यह आपकी second की सूई हो गई English में ही इनको minute hand hour hand और second hand कहा जाता है second hand का मतलब पुराना सामा नहीं आपकी second की सूई कहलाईगी और यहाँ पर यह 12 नंबर है यह आपके math में भी हो और यह आपके Roman numerals में भी हो सकते हैं तो यह सब हमें दिखाई देता है घड़ी के अंदर इसारे इसके visible parts से अब देखिए घड़ी के shape कैसी होती है घड़ी एक circular shape में होती है और circle की अगर मैं इस boundary की बात करूँगा तो इसको हम circumference बोलते हैं या हिंदी में इसको परीधी कहा जाता है तो घड़ी में क्या होता है इस पूरी इसकी circumference को 60 equal parts में divide कर दिया गया है मतलब 60 बराबर हिस्सों में बाटा गया है और हर एक हिस्से के बीच की जो दूरी है उस दूरी को एक मिनट कहा जाता है समझ में आगई बात जैसे कि यहां से यहां तक की यह दूरी यह एक मिनट होगा यहां से यहां तक की यह दूरी यह एक मिनट होगा और फिर यह आगे भी एक मिनट होगा तो इस तरीके से ये पूरा हमारा बनेगा कितने 60 minutes का ये पूरा जो है ये round बनेगा मतलब एक घंटे का तो ये basic चीज़े थी अब आईए इस से जुड़े कुछ facts और क्या-क्या इसमें angle बनेंगे वो सब चीज़े जानेंगे और उसके बाद इसके questions की starting करेंगे दोस्तों पहले मैं आपके काम की एक बात आपको बताना चाहूंगा इस वीडियो के description में एक application का link दिया गया है Emo application का आप उस link पर जाकर application डाउनलोड कर लो और sign up कर लो उसके बाद आप Emo zone पर जाकर mathematical अड़्डा में connect हो जाना वहाँ पर हम आपको mathematics की chapter wise topic wise PDF प्रोवाइड करवा रहा है और आपके solution का answer भी दे रहे है hand written में और ये सुवीज़ा स्री 50,000 बच्चे के लिए अभी हमने रखी है तो जो पहले जाके application install कर लेगा उसको ये सारी PDF बिल्कुल free of course मिल जाएंगे तो बिल्कुल देर ना करें application को download कर लेना ठीक है आईए अप मैंने यहाँ पर आपके लिए कुछ fact लिए है इनको समझते हैं फिर questions करेंगे यहाँ पर मैं घड़ी ले लेता हूँ हाथ में अब देखे पहले fact के हम बात करेंगे पहला मैंने लिखाए कि घंटे की सुई एक घंटे में 30 दिगरी का कोन बनाती है मतलब जो हमारी hour hand होती है वो एक घंटे में 30 दिगरी का angle बनाती है कैसे बनाएगी देखो समझो अभी हमारी घंटे की सुई यह है छोटी वाली और यह अभी एक बज़ा रही है हमारी घंटे में एक बज़ रहा है अब देखिए घंटे कैसे चली की हमारी घंटे की सुई वाली थी यह पहले थी हमारी एक पर मतलब यहां पर थी और यहां से अभी यह आ गई दो पर यहां आ गई मतलब यहां से यहां आने में यहां से यहां जाने में जो यहां पर जो angle बनाया न है इतना angle जो बनेगा यह angle आपका 30 degree का होगा समझ में आग़ा है पात कैसे कह रहा हूँ मैं जेखिए यहां पर अगर मैं इसी को board पर आपको समझाऊं कि यह हमारे पास यहाँ पर माल लीजिए एक पर थी और फिर यह सूई बढ़कर इस तरह से दो पर आगई तो यहाँ जो यह एंगल बनेगा यह कितना बनेगा 30 डिगरी का एंगल बनेगा ठीक है आईए अगला पॉइंट देखते हैं अगला पॉइंट है कि मिनट की सूई 5 मिनट में 30 डिगर से यहां तक आगई अगर मैं लेकिन डिस्टेंस देखूं तो यहां भी 5 मिनट कवर हुआ है और इस एक घंटे की सूई ने भी यहां से यहां तक देख रहा तो पांच मिनट का इफासलते किया तो इसका मतलब यह है कि मिनट की सूई जो है वो सिर्फ 5 मिनट में 30 डिगरी क देखूं तो वो यह है कि घंटे की सूई एक घंटे में 5 मिनट की दूरी ते करती है ठीक है जो घंटे की सूई मैंने भी आपको बता दिया आप घंटे की सूई देखिए पहले कहा थी घंटे की सूई पहले एक परती यहां परती एक घंटा यह पूरा हुआ उसके बाद य कि पूरे घंत का फासला ते करेगी कि वह यहां से चल कि पूरा ही घूं dar wah कफ का फासला और गंटे कि सूरे १ाइप फासला ते करती है यह प्रॉंट ना अब desky अगला पॉइंट इंपोविल्टन था और इसको मैं start क भी बना देता हूं मस्झ कैकि एक एक मिनट में छे डिगरी होती हैं क्या बात हुई एक मिनट में छे डिगरी होती हैं क्या बात हुई एक मिनट में छे डिगरी होती हैं अब इसको समझाता हूं देखिए एक मिनट में छे डिगरी होती हैं इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब देखो मेरे प्यारों यह हुआ कि अभी मैंने आपको बताए था कि 5 मिनट में जो है वो कितने डिगरी का एंगल बनता है 30 डिगरी का एंगल बनता है ठीक है क्योंकि घंटे की सुई एक से दो पर आ गई तो यह कितने मिनट हुए यहां पर अगर मैं मिनट देखूं तो श्रीफ 5 मिनट होंगे मिनट कितने होंगे आपके श्रीफ एक दो तीन चार पांच मिनट होंगे इस तरीके से लेकिन एंगल कितना बनेगा 30 डिगरी का बनेगा तो जब 5 मिनट में बन रहा है 30 डिगरी का एंगल तो अगर मैं इसको काटूंगा तो 5 एकम 5 और 5 चिंग 30 इसका मतलब क्या है कि एक मिनट में सिर्फ 6 डिगरी का एंगल बनता है यानि हर एक मिनट में 6 डिगरी का एंगल बनेगा तो देखिए यहाँ पर यहाँ अगर घड़ी को देखें एक मिनट कितना होता है यहाँ से अगर हम शुरू करें तो यहाँ से यह हो गया समझ में आई बात हर एक 5 मिनट में कितने डिगरी हो गया 30 डिगरी हो गया अब एक बात और सोचुआ पूरे घंटे में कितने मिनट होते हैं पूरे घंटे की अगर हम बात करें तो 60 मिनट होते हैं भई एक आवर में 1 आवर में 60 मिनट होते हैं तो ये हमारे पास क्या है मिनट है अगर मुझे 60 से म्लटिप्लाइक इसको मुझे गंटा बनाना है इस मिनिट वह मिंट को क्या करूंगा मैं इसकी सी करूंगा उसके इन इसका मतलब ये है कि 60 मिनट में मतलब पूरे एक गंटे में कितने डिगिरी होती है 360 डिगिरी होती है ये हम conclusion निकाल सकते हैं और ये बिल्कुल लॉजिकल है देखिए यहाँ पर जिए घड़ी है हमारे पास अगर मैं इसको यहां से यह हमारे पास यहां श्ताइट हो ये पूरी घूमके ये एक चकर हो गया ये पूरा एक घंटा हो गया यह हम किसकते कि 60 मिनट हो गये तो ये जो पूरा एंगल बनेगा यहाँ से लेकर यहां तक का दोस्तो ये 360 degree का बनेगा और मैंने आपको बता भी रखा है कि circle का जो यह पूरा angle होता है circle का यो पूरा angle होता है यह कितना होता है यह आपका 360 यह 360 और 360 डिगिरी का होता है तो यह बात ध्यान लखना यह बहुत important बात है और ये बहुत छोटी है और इसको आप सवाल सॉल्फ करेंगे एक एक मिनट का खेल होने वाला यहाँ पर अगला है हमारे पास की प्रति एक घंटे में मिनट की जो सूई है वो घंटे की सूई से 55 मिनट अधिक दूरी ते करती है क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ कि देखिए अगर मैं हर एक घंटे की बा ना फासलतیں किया वो देखते हैं तो मिनट की वारा पर ती ओ हुआ वारा से घूमऔर बारा पर ही आगई मतलब कितने मिनट की सूई क्या साट मिनट का सिक्स्टी मिनट का फासलत इस वह है अगर में घंटे की सूई को स्वाद्पFit Si पूरे साट्पैकर फासलते क Aidीं दोर्ण देखेने पूरे साट मिनट appear तो मैं संआ कि कह सकता हूं कि मिनट की सूई से 55 मिनट 55 जो है वह ज्यादा फासला ते करती है हर एक घंटे में यही पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रति एक घंटे में हर एक घंटे में जो मिनट की सुई है वो घंटे की सुई है पांच-पच-पन मिनट अधिक दूरी ते करती है ठीक है आईए अगला पॉइंट समझते हैं देखिए अगल यहां पर आप देख सकते हैं तीन भज़ रहे हैं और यहां पर आण्गल जो बन रहा है कितना बन रहा है 90 का आंगल बन रहा है तो जब भी दो सुई आनब्भे डिगरी का आंगल बनाएंगी तो उनके बीच का जो फासला होगा वो कितना होगा 15 मिनट का होगा कहीं बार आप एक गंटे में दो बार होता है, देए आगे लिखे बहुता है पूर लिखे लेना ल।क्त हिंए इसे बाई है अब तीन बजे की बात करूं तो एक तो थीन बजे की हो गया यह अब यह घरी किस्थ आगे बड़े अगे बड़े आगे बड़े और आप देख सकते हैं आप यहाँ पर यहाँ पर यहां आप यहाँ पर कोगा इनके बीच मेस अ होगाना होगा यहाँ पर कितना होगा 90 ड्यूजी नियुक्त oluş होगा ठीक ही इसको आप गंटा ते करेगी तो गंटे की सुवी भी कुछ दूरी ते कर चुकी होगी मतलब वो बीच में आ चुकी होगी तो यह थोड़ा सा आगे बढ़के जमना इंटी का बनेगा इस देट के लिए तो यह कुछ बाते थी जो घरी में आपको ध्यान रखनी है सबसे जरूरी बात कि को एक मिनिट में 6डिगी होता यहां से आपके बहुत सारे काम सोलोने वाले हैं वो कितने मिनिट में की तो हमने 10 मिनिट आगे कर रखा हैं तो हमें तो हमें तो स्लोड़ चल रही है तो तो फिर क्या करना पड़ेगा मैं actual time पता करने के लिए उसमें time को उसको आगे करना पड़ेगा तो ये बात ये आप ध्यान रखना सवाल बनेंगे इसके भी तो आईए अब आज आईए क्या करें आप हुमने पूरा concept सीख लिया है घडी का क्या क्या चीज़े होती है वो सब स स्टार्टिंग करते हैं आईए स्टार्ट करते हैं पहला कुष्ण मैंने बेसिक लिया है तागे आपको मैं करवा सकूं कि कैसे कुष्ण की स्टार्टिंग करनी है यही आप पोस्ते सर यह बताईए how to solve वही मैं आपको बताऊंगा यहां पर एक कि 7 बचकर 20 मिनट पर गंटे की सूई तथा मिनट की सूई की बीच का ओन बताईए मतलब घड़ी में 7 बचके 20 मिनट हो रहे हैं तो वो दोनों घंटों मिनट की सूई यहां कितने डिगरी का एंगल बनाएंगी यह हमें बताना है आईए इसको समझते हैं अपना किराया वसूल करते हैं घड़ी क देखिए यहां पर यह साथ बचके 20 मिनट हो रहे हैं अब यहां पर यह जो एंगल बन रहा है इस जगाँ पर यहां कितने डिगरी का एंगल बन रहा है मैं यह बताना हैं कैसे निकाल सकते हैं देखिए क्या करेंगे अगर मैं क्या करूँ मैं यहां से 7 घंटे का एंगल नि कि मैं यहां से यह पूरा साथ घंटे का निकाल कर अगर उपर का इतना पाट रड़ा दूँ तो मेरे पास यह वाला पाट आजाएगा मतलब मेरे पास यह एंगल लिखल के आजाएगा समझ में आगए बात ठीक है अब देखिए आपको मैंने बताया था अब जो हमेंने सीखा वन आवर में जो 30 डिगरी का एंगल बन जाता है अब अगर मैं साथ घंटे की बात करूंगा तो सेवन आवर की अगर मैं बात करूंगा तो भई यहां पर यह साथ गुना हो गया इसका इसको भी साथ गुना कर दो तो यह उलाएगा साथ यहां 21 210 डिगरी तो साथ घंटे मे 210 डिग्री बन गया हैं यह मैं कह सकता हूं अब इस मैसे मैं 20 decis unions कर दूंगा मीरा अंसर आ जाएगा खलत अंसर आएगा क्यों आएगा सुनू देखिए सोचना आपको ये हमारा साथ गंटे में 210्डे बनाए ये हमारा 250 रच बना वाक बना कि जब हमारा साथ बच चुके हैं बह Ols त्यांस साथ बच बुच्ए 20 मिनट है अब देखिए ध्यान से घड़ी पे गौर किजिए जब साथ बच बाद 20 मिनट होंगे तो यह वाली सुई घंटे की कुछ और आगे बढ़ जाएगी देखो ध्यान से देखो दुबारा यह सुई में आगे बढ़ाओंगा यह खुद आगे बढ़ेगी तो जब मैंने साथ बच के 20 मिनट बजाए तो यह सुई आगे बढ़ रही है आपको मेरे यह सपथासे जोड़ेंगे वह से जोड़ेंगे देखिये इस साथ गटे-पीस मिन्ट है हमारे पास साथ घنटे-बीस मिनट अगर मुझे बीस एक बटा तीन अब अगर मुझे इसकी डेगिरी निकालने होगी तो मैं क्या करूँगा हमारा साथ गंटे-बीस प्लाई कर दूँगा तो यहां से जाएगा तीन धाम तीस तो यह कितना आ गया दस दिगरी आ गया और साथ घंटे की डिगरी हमने निकाल लिए 210 डिगरी इसका मतलब टोटल डिगरी जो होगी वह 220 डिगरी होगी किसकी साथ घंटे 20 मिनट की समझ में आगई बात ऐसे करना है आपको थो साथ घंटे 20 मिनट में 220 डिगरी का पूरा अंगल बनेगा अब में माइनस कितना करना है यह से और इहां से लेकर इस पूरे वासर कर देना इधर वाला 아जाएगा तो एक घंटे में यह मैं कैसा नहूं पांच मिनट में 30 डिगरी बनता है तो 20 मिनट में कितना बन तो मुझे क्या करना सिंपल एंगल बनेगा हमारा आंसर आ चुका है लॉजिकल प्रैक्टिकल मैंने आपको दिखा सब कुछ करके तो हमने यहां पर सब कुछ के लिए हमारे पास तो इस तरीके से आपको करना है और यह चीज़ा आपके माइन कर सकते हो जाए दियर सर ने घड़ी मगाई ती किराए पर वह घड़ी माइन में लाना कि हमारे साथ घंटे की बनेंगी और हमारे साथ गंटे की दोस्ता बाग की एक्स्ट्र बढ़ सब्सक्राइब का सवाल समझते हैं जल्दी से दो सवाल और कर लेते हैं कि एक्जाम में पूछी रा चुके हैं इसलिए मैंने यह ले लिए फटा फट करेंगे इनको बहुत आसान है सवाल यहां पर हमें दिया गया है पर चार बच के छपन मिनट से पांच बच के बतिस मिन मिनट तक का जो टाइम है वो एक घंडे का कितना हिस्सा है तो सबसे पहले देख लो यह टोटल मिनट कितने होंगे ऐसे आप सोचो सबसे पहले अब देखिए करना क्या है यहां पर चार बच के छपन मिनट है अगर मैं इस पर चार मिनट और जोड़नों तो कितने बच हैँ तो быть 36 मिनट का बताना एंगे 56 मिनट जो होंगे वो कितने बाठ कितना होंगी तो हमें क्या बताना कि एक घंटे का यानि 60 मिनट का कि जो 36 मिनट्स हैं यह कितना पार इनके अंक इस फ्रेक्षयन में लिगते ना कि يंगлы कर देंग अब हिसते इक यह रैव्याग करिए कर टाफ टाफ कर यहां पर माइंड भई 6 बच के 50 मिनट से 7 बच के 38 मिनट अब ध्यान रखना क्या करना है सबसे पहले हम यहां पर आगे बढ़ाएंगे तो 50 में अगर मैं 10 मिनट और जोड़ दू तो यह बच जाएंगे 7 ठीक है समझ में आ रही है बात देखिए यहां पर 6 10 मिनट तो यह बच गए तो दस मिनट तो यह बच गए फिर 38 मिनट मेरे यह बच जाएंगे और यह गंटे का कितना पार बताना है तो 60 नीचे रखेंगे और 38 और 10 और 48 तो 48 आप उपर रख देंगे इसको आप डिवाइट कर देंगे तो 12.48 और 12.50 तो इसका 4 बटा 5 इस त खोड़े अच्छे लेवल का कोशिन बनेगा तो क्या बन सकता है उसको देखेंगे यहाँ पर सवाल है कि एक दिवार घड़ी में एक दिन सुभा 8 बजे ठीक समय कर दिया गया मतलब 8 बजे तो टाइम था है वो हाँ पर उसमें मिला दिया गया यह गड़ी 24 घंटे में 10 मिन एकर चल जाती है तो जब अगले दिन एक बजेगा तो वो कितना एक चल चुकी होगी वो में कम करना पड़ेगा उस टाइम एक से टाइम क्या हुआ होगा कुछए घरड़ी जो है वो आ गया चल रही एक स्टा तो में पीछे आना पड़ेगा कैसे करेंगे आपकी सोच काख ठेले बस सवाल समाज में आगया न अब दिखे क्या करना इस जुबह आड बज़े से अगले दिन सुबह एक बज़े की बात हुई है तो अगर मैं देखूं कि सुबह 8 बज़े से अगले दिन सुबह 8 बज़े तक कितने घंटे हो गाए यह आपके हो गये 24 घंडे ठीक है सुबा 8 बज़े से अगले दिन next डे सुबाट बज़े तक 24 घंटे ओग और इतने घंडे में वह बढ़ चुकी होगी कितने 10 मिनट आगे बढ़ चुकी होगी इसका मतलब 10 मिनट तो हम ये कम करेंगे, क्यूंकि आगे बढ़ चुकि इसलिक कम करेंगे, एक्जेक टाइम मिलाने के लिए, अब देखिए, हमें तो अब अगले दिन, अगले दिन 8 बजे से 1 बजे तक, अब इतने टाइम में भी वो कुछ एक्स्ट्रा चली होगी है, कितने घंटे हैं, ये हैं आपके कितने हो जाएंगे, आपकी ये 5 घंटे हैं, तो इन 5 घंटों में भी तो वो कुछ एक्स्ट्रा चली होगी न, वो कितने एक्स्ट्रा चली होगी, वो हम निकाल के, वो हम एक बजे में से कम कर देंगे, उतना टाइम तो हम पहले आजएंगे, एक्जेक टाइम पर, हमें ये पता है कि वो 24 घंटे में वो 10 मिनट पीछे हो रही है, हमें ये तो पता है कि वो 24 घंटे में 10 मिनट पीछे होती है, तो 5 घंटे में कितना पीछे होगी, मैं क्या करूँ, मैं एक घंटे का निकाल लूँ, और उसकी 5 से multiply कर दो तो 5 घंटे का निकल के आ जाएगा बहुत आसान तो मैं क्या करूँगा एक घंटे का कैसे निकालूँ तो यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे 10 मिनट की divide करनी पड़ेगी 24 घंटे से तो 1 घंटे का निकल के आएगा मुझे निकालना कितने घंटे का है 5 घंटे का तो मैं इसी की multiply कर दूँगा पांच घंटों से ये भी घंटे ये भी घंटे अब यहाँ से अगर मैं इसको solve करूँगा यह आएगा 10 पंजे 50 और नीच आएगा आपका 24 इसको मैं काटूँगा 24 दूनी 48 हो जाएगा और पॉइंट लगा के 0 उतारूँगा और फिर मेरा ये जाएगा 24 अटे ठीक है इतना जाएगा और पॉइंट के माँ दो बारी करते है आएक solve परने की ज़रूफ नहीं है तो यहाँ पर यह आपके निकल के आगया 2 मिनट 8 सेकंड अब ये इतनी यहाँ पर एक्स्ट्रा चली होगी मतलब मुझे ये 2 मिनट और 8 सेकंड ये और माइनस करने पड़ेंगे तो टोटल मुझे माइनस करने पड़ेंगे 12 मिनट और 8 सेकंड अब देखिए किस में से माइनस करूँगा और मैं यह माइनस क्यों कर रहा हूँ माइनस कम इसलिए कर रहा हूँ कि घड़ी आगे आगे चल रही है तो exact time, असल time क्या है उसके लिए मुझे घड़ी के time कीछे करना पड़ेगा हमसे कहा है कि वो एक बज़े दिखा रहे है यह भड़ी के एक बज़ चुका है तो एक बज़े में से मैं कितना माइनस कर दूँगा बारा मिनट माइनस कर दूँगा तो जब मैं एक बज़े में से बारा मिनट माइनस करूँगा आई यह करते है फटा फट यह हमने घड़ी उठा ली अब यहाँ पर पहले हम एक बजाते हैं यह हमेने फटा फट टाइम को आगे बढ़ा के एक बजा दिया यह बजी यह ठीक है एक बजे में से हमें बारा मिनिट पीछे करने है तो यहाँ से यह मेरे बारा मिनिट पीछे होगा दस मिनिट यह पीछे होगा एक और एक दो, ये मेरे बारा मिनट पीछे होगा, टाइम क्या दिख रहा है, टाइम हमें दिखा, बारा बज़ के 48 मिनट, भई, 45, 45, 46, 47, 48, तो बारा बज़ के 48 मिनट होंगे, अब यहाँ पर second का कोई issue नहीं है, तो यहाँ पर minus करने के बाद आएगा, आपका 12 बज़ के 48 मिनट जो होंगे, वो exact time होगा, उस घड़ी के according, ठीक है, वैसे तो एक बज़े दिखा रहे हैं लेकिन, असल में time हुआ है, तरी कैसे कैसे बनते हैं, उनको करना आपको सिखा सकूई, जो मैंने सिखा दिया है, मुझे पूरी उम्मीद है, इस वीडियो को लाइक करें, और हाँ मेरे दोस्तो, इमो एप्लिकेशन को ज़रू डाउनलोड कर लीजेगा, अगर आप फिरी में वीडियो के साथ, जब तक के लिए बने रहें डियर सर के साथ,